हेलो दोस्तों, नमस्ते। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ कि आप सभी लोग बहुत अच्छे होंगे। मैं भी बहुत अच्छी हूँ। तो अभी टाइम हो रहा है पौने नौ बजे का और इस समय तक मेरे सभी काम हो जाते हैं। तो हस्बैंड मेरे सवा आठ बजे तक घर से निकल जाते हैं क्योंकि उनको ऑफिस जाने में लगभग सवा से डेढ़ घंटा लग जाता है। तो उनके जाने के पहले मेरे खाने पीने का काम हो जाता है। तो उनके जाने के बाद मैं थोड़ी देर बैठती हूँ, टीवी वगैरह देखती हूँ, क्योंकि कहा भी जाता है कि किसी के जाने के बाद, घर से निकलने के बाद तुरंत साफ़ सफाई नहीं करनी चाहिए। तो झाड़ू वगैरह तो मैं लगाती नहीं हूँ, वो काम वाली आती है तो वही लगाती है। तो झाड़ू पोछा बर्तन मेरी काम वाली करती है, तो वो आती है लगभग दस बजे। तो उसके आने के पहले मैं अपना ये सारा काम निपटा लेती हूँ। तो बस मैं चली आई हूँ गैस की सफाई करने। तो यहाँ पे बस मैं गैस को और किचन काउंटर को मैं साफ़ कर दूँगी, तो इससे मेरा साफ़ सफाई का काम कंप्लीट हो जाएगा। तो बस यहाँ पे मैंने भींगा कपड़ा लिया हुआ है, गीले कपड़े से ही मैं इसकी साफ़ सफाई करती हूँ। डेली मैं कोई लिक्विड जेल वगैरह लगा के नहीं साफ़ करती हूँ, तो इससे बहुत गंदा मेरा कुकटॉप होता भी नहीं है। मैं कोशिश करती हूँ कि इसमें ज़्यादा कुछ गिरने ना पाए। हाँ, बस रोटी बनाते समय जो थोड़ी बहुत गंदगी होती है वही हो जाती है, और यही मेरी कोशिश रहती है कि इस पर कुछ मैं गिरने ना दूँ, क्योंकि बाद में साफ़ करना ज़्यादा मुश्किल होता है। और मेरा घर जो है बिल्कुल सड़क से लगे हुए है, तो किचन मेरा बिल्कुल ईस्ट फेसिंग है, मेरा घर भी ईस्ट फेसिंग है, तो किचन बिल्कुल सामने पड़ता है। तो यहाँ पे गंदगी बहुत जल्दी होती है, तो इसको बस भीगे कपड़े से साफ़ कर दीजिए तो अच्छे से साफ़ हो जाता है। तो यहाँ पे बस मैंने एक तरफ से सफाई शुरू कर दी है। इसके पहले मैंने सारा बर्तन जो है धुलने वाला वो बाहर निकाल दिया है। यहीं किचन से लगे ही मेरी छोटी सी बालकनी है, वहीं पे मैं बर्तन वगैरह साफ़ करवाती हूँ। तो वो काम वाली आएगी तो बस उसका काम रहता है झाड़ू पोछा बर्तन का, तो वो आके कर देगी। उसके पहले मैं ये सारा काम अपना पूरा कर लूँगी। तो यहाँ पे बस मैं गैस की सफाई कर रही हूँ, और ये इसका स्टैंड वगैरह भी भीगे कपड़े से पोंछ देने से साफ़ हो जाता है। थोड़ा बहुत जो डस्ट रहता है वो सब निकल जाता है। तो इस तरह से देखिए इसको मैं साफ़ कर दूँगी, और देखने से ही लग रहा है कि सिर्फ इस पर देखिए डस्ट जमा है और कुछ नहीं, क्योंकि यहाँ से रास्ते होने की वजह से काफ़ी धूल आती जाती रहती है, तो इसमें गंदगी जम जाती है। तो अभी इस समय आ गया था मेरी बेटी का फ़ोन, क्योंकि उन लोगों की आदत है जब वो कॉलेज के लिए घर से निकलती हैं तो मेरे संग फ़ोन पे रहती हैं जब तक उनका ऑटो स्टैंड नहीं आ जाता है। तो इस तरह से मेरी जो दो बेटियां हैं वो कॉलेज जाती हैं। बड़ी वाली बेटी का कोर्स कंप्लीट हो चुका है, लेकिन वो भी उन्हीं लोगों के साथ वहीं रहती है। तो वो और मेरी बाकी दोनों बेटियाँ जो हैं, हम चारों लोग एक संग कॉन्फ्रेंस कॉल पे लगे रहते हैं और आपस में हम लोगों की बातें होती हैं। तो इससे उन लोगों का रास्ता भी पार हो जाता है और हम लोगों को सुबह के टाइम में अपना एक टाइम मिल जाता है जिसमें हम लोग अपनी सारी बातें कर लेते हैं। ऐसे और भी टाइम में हम बातें करते हैं, फिर वीडियो कॉल पे भी बातें होती रहती हैं, लेकिन ये मॉर्निंग का टाइम लगभग पौने नौ नौ पचास तक वो लोग कॉलेज के लिए निकलती हैं तो मेरे संग फ़ोन पे लगी रहती हैं। तो इस समय हम आपस में बातें करते हैं, जो भी डेली की बातें होती हैं आपस में माँ बेटी की, वो हम कर लेते हैं। तो दोनों काम मैं साथ में ही कर रही हूँ, साथ के साथ मैं सफाई भी कर रही हूँ क्योंकि काम वाली मेरी आने वाली है तो उसके पहले मेरा ये सारा काम कंप्लीट हो जाएगा। तो साथ के साथ दोनों काम हो जाएंगे, बच्चे से बात भी हो जाती है और साफ़ सफाई भी हो जाती है। अभी आ गई हूँ मैं बच्चों के रूम में और यहाँ पे सारे कपड़े धुले हुए रखे थे, जो कि रूम खाली रहने की वजह से अक्सर आके यहीं पे रख दिया जाता है। तो जब भी मैं कपड़े वगैरह उतारती हूँ तो लाके यहीं पे रख देती हूँ। तो ये सभी मेरे जो उलन गाउन हैं, इनको अब मैं तह लगा के रख दूँगी और इसको बाद में जब मैं बेड खोलूँगी तो उसके अंदर डाल दूँगी, क्योंकि अब इसका काम नहीं है। ठंड अब बिल्कुल चली ही गई है, लगभग थोड़ी बहुत लगती है सुबह शाम की, तो एक शॉल से काम चल जाता है। और अब उलन गाउन पहनने में थोड़ी सी गर्मी भी लगती है। तो बस मैं यहाँ पे सारे कपड़े फोल्ड कर दूँगी और जितने भी कपड़े धुले रहते हैं फ़िलहाल ला के यहीं पे रख दिए जाते हैं। और क्योंकि ये रूम खाली रहता है तो आसानी रहती है और जब टाइम मुझे मिलता है तब मैं सारे कपड़ों को तह लगा देती हूँ। तो ये बेडशीट वगैरह जो मैंने उस दिन निकाले थे सब मैंने धुल लिए हैं। और घर में जब लकड़ी का काम लगा था तो इतनी गंदगी हो गई थी कि इन कपड़ों पे पूरा डस्ट जम गया था। जो लकड़ी का बुरादा होता है वो सब उड़ उड़ के इस पर जमा हुआ था, तो सभी साफ़ हो गया है। तो अब इसको सबको फोल्ड करके मैं सबको अपनी अपनी जगह पे रख दूँगी। तो दिन में डेली मेरा लगभग यही काम रहता है, ज़्यादा कुछ काम मुझे रहता नहीं है। या तो मेरा जो नीटिंग चैनल है उसके लिए मैं थोड़ा बहुत काम करती हूँ, तो अभी फ़िलहाल घर में काम लगे रहने की वजह से वो काम नहीं हो पा रहा है, यानी नीटिंग वाला चैनल अभी इस समय कोई बिनाई का मैं पैटर्न नहीं डाल पा रही हूँ, लेकिन उसको भी जल्दी ही मुझे डालना है। तो ये सारे कपड़े जो थे वो सूख चुके थे, तो मैंने कहा कि इस लगे हाथ इसको भी फोल्ड करके हटा दूँ ताकि बच्चों का बिस्तर जो है वो एकदम खाली हो जाए। ये प्रोटेक्टर भी मैंने धुल दिया था, लेकिन अभी मैं इसको नहीं लगाऊंगी क्योंकि ये गद्दा बहुत भारी है, एक बार हटाने और बेडशीट लगाने में ही हालत ख़राब हो जाती है। तो अब मैं जब दोबारा बेडशीट चेंज करूंगी तब लगा दूंगी, क्योंकि इस पर कोई सोने वाला तो है नहीं, ये बेड हमेशा बच्चों के न रहने पे खाली ही रहता है। तो बस सारा कपड़ा मैंने तह लगा लिया है और इसको मैं अपनी जगह पे रख दूँगी। तो देखिए बेड बिल्कुल खाली हो गया है। साइड में थोड़े से सामान रखे हैं, जब मैं मार्केट गई थी तो लेके आई थी, तो सब रखे हुए हैं, उसको अभी मुझे लगाना है अलग से, तो जहाँ उसको रखना है मैं उसको बाद में रख दूँगी। तो अभी बस यही पड़ा है और बाकी बेड खाली हो गया है। देखिए चारों तरफ से।
ये कमरा बहुत गंदा नहीं होता है क्योंकि बच्चे हैं नहीं, लेकिन फिर भी कपड़े इस पर रख दिए जाते हैं तो बस उसी से थोड़ा बहुत भर जाता है। तो मैं आपको दिखा रही हूँ अपने बच्चों का एक साइड कॉर्नर जो मेरे बच्चों के रूम में एक साइड में है, थोड़ी सी जगह जो है, यहाँ पे हमने एक स्टोरेज बनवा रखा है। और जो मैंने बताया था कि बच्चों के कमरे में होना है, तो देखिए यहाँ पे हम लोगों ने एक दीवार में शीशा फिट करवाया है जो कि साढ़े पाँच बाई डेढ़ फीट का है, पूरा लंबा है, तो एक बार में कम कैमरे में आ भी नहीं रहा है। तो बस इसको मैं ऊपर से नीचे बिल्कुल आपको दिखा रही हूँ। और इसकी जो खासियत है वो है कि ये इलेक्ट्रिक से टच है। इसका वायर जो मैंने स्विच बोर्ड में लगा दिया है और देखिए ये टच स्क्रीन की तरह है, तो बस इसको आप टच करिए तो इसकी लाइट ऑन हो जाती है और इसमें तीन कलर के लाइट जलते हैं, जैसे कि रिंग लाइट में होता है उस तरीके से। तो ये देखिए टच करने पे दूसरा कलर आ गया, हल्का सा ये येलो कलर है थोड़ा डाउन, और एक कलर और इसमें आएगा लाइट कलर। देखिए तो सबसे पहले बिल्कुल वाइट वाला जो कलर तेज जो होता है वो होता है, फिर हल्का सा येलो, फिर थोड़ा सा लाइट वाइट होता है। तो इस तरह से ये तीन कलर है। बच्चों का मन था और ये बिल्कुल मिल भी गया यहाँ पे हमारे यहाँ, तो हम लोगों ने इसको दीवार में फिट करवा दिया है इस तरीके से। तो ये काफ़ी लंबा है और स्कॉटिंग के ऊपर लगा है तो इसकी लंबाई थोड़ी सी और ऊंची हो गई है। तो ये देखिए इस तरीके से अब ये यहाँ से ऑफ हो जाएगा। यहीं पे ये साइड स्टोरेज भी है, तो यहाँ पे भी अच्छे से सामान वगैरह स्टोर हो सकता है जो भी बच्चों को रखना हो। और कबर्ड बन चुका है बच्चों का। मैंने आपको दिखाया ही था कि तीनों बच्चों का अलग-अलग कबर्ड है। और कबर्ड के बगल में साइड में ये मैंने थोड़ा सा जो स्पेस था इसमें ये इस तरीके से डिजाइन का सेल्फ बनवा दिया है। तो ऊपर दो सेल्फ हैं, इसमें जो बच्चों को रखना होगा वो रखेंगे, बुक्स वगैरह या जो भी उनकी पसंद हो इस तरीके से। और यहाँ पे थोड़ा सा स्पेस है तो स्टडी के लिए यूज हो सकता है यहाँ। और इसके नीचे में तीन ड्रॉर बने हैं, तीनों बच्चों के लिए तीन ड्रॉर बने हैं। उनको जो भी अपनी पसंद की चीज़ें रखनी होगी, चाहे मेकअप से रिलेटेड हो चाहे पढ़ाई से रिलेटेड हो, तो वो अपना इसमें रखेंगी। तो तीनों बच्चों के लिए ये तीन ड्रॉर बने हैं। और शीशा बगल में है तो एक तरह से ये पूरा ड्रेसिंग एरिया इन लोगों का बन जाएगा, तो इसमें सारी चीज़ें वो रख लेंगी। तो बस यही था मेरा आज का छोटा सा वीडियो। मुझे उम्मीद है कि आपको ज़रूर पसंद आएगा। अगर मेरा ये वीडियो आपको पसंद आया तो आप इसको ज़रूर लाइक करिएगा, अपने दोस्तों में शेयर करिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। मैं मिलूंगी अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय।